के नाम है, पसंद आ रहे हैं तो अच्छा है। शो के दौरान ज्यादातर जो स्टॉक डिस्कस होंगे शायद एक्सपर्ट की तरफ से बढ़िया बाय कॉल्स मिले, मिले ना मिले वो आगे शो में देखेंगे, उनको रैप अप भी कर दूंगा। लेकिन हाँ, अब हो सकता है रिडेम्पशन के प्रेशर्स हो, इसीलिए कुछ केसेस में सेबी ने वो केवाईसी नियम इन एफआईएस ने वो पूरे नहीं करे, इसीलिए फोर्स एग्जिट है। कई सारे रीजंस हैं, लेकिन हाँ बड़े हाथ बदल रहे हैं, उन पे बातचीत करने की जरूरत। शरद जी, आप लोग एस एम I F S में इस तरह के लार्ज ट्रेड्स ट्रैक करते हो क्या? कौन एंट्री कर रहा है, कौन एग्जिट कर रहा है, क्लोजली वॉच आउट करते हो क्या?
ट्रैक तो करते हैं, बट जनरली हमारे इन्वेस्टमेंट डिसीजन उस पर सोनली बेस्ड नहीं होते। हमारे इन्वेस्टमेंट डिसीजन लार्जली बेस्ड होते हैं कि हमें कंपनी कैसी लगती है उन लेवल्स पे।
ठीक है, सोनली बेस्ड होता तो जितना यहाँ पे लार्ज ट्रांजैक्शन होते सब खरीदारी करने के कॉल होते, लेकिन अच्छा है ये एक पहलू हो गया, एक कड़ी हो गई उन स्टॉक्स को आइडेंटिफाई करने की। लेकिन वो पसंद आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं आशीष जी को, शरद जी को, अरिहंत कैपिटल को, एस एम I F S को, ये शो के दौरान हमें पता चलेगा। मैंने क्या करा है, डेट वाइज जो लेटेस्ट डील हुई थी उससे शुरू करूंगा और फिर पीछे जाता चले जाऊंगा। बड़े स्टॉक्स छोटे स्टॉक ऐसा क्लासिफाई नहीं करा है, जो सबसे हालिया हुआ था डील उससे शुरुआत कर रहा हूं। और महेश्वरी सर, ये आपके लिए जरा स्क्रीन पे दिखाइएगा, Bandhan Bank को लेकर अपडेट आया था। Bandhan Bank को लेकर अपडेट क्या आया था? आ, पहले मैंने सोचा था जब शो शुरू करूंगा तो सिर्फ एफ आई जहां से एग्जिट हो रहे हैं, एफ, एफ पी आई जहां से एग्जिट हो रहे हैं उन्हीं को लूंगा। फिर कई सारे ऐसे नाम थे, एल एंड टी फाइनेंस, बंधन, जिसमें लार्ज ट्रांजैक्शंस हुए और बातचीत करने की जरूरत थी। तो मैंने सोचा अब ऐसा नहीं करता हूं, लार्जली लिए वाले हैं जहां एफ आई एग्जिट हुए हैं, लेकिन इस तरह के कुछ स्टॉक्स भी आपको नजर आएंगे। Bandhan Bank क्यों रडार पे आया? क्योंकि एचडीएफसी ने शेयर बेचे। ये खबर आई थी, ये डील हुई थी 8 अप्रैल को, जिसमें एचडीएफसी ने ऑलमोस्ट 5 करोड़ शेयर्स तीन सौ छह रुपए साठ पैसे के भाव पे बेचे। पौने पा-, पांच करोड़ बेचे थे, जिसमें से सिर्फ 2 करोड़ का अपडेट है मेरे पास। 1 करोड़ 90 लाख शेयर्स उसमें से सोसाइटी जनरल ने खरीदे, बाकी के कौन बायर्स थे वो लार्ज ट्रेड्स में सामने नहीं आया। पर Bandhan Bank में दिक्कत यह थी, एक की ओवरहैंग बना हुआ था। आपको याद होगा बंधन और गृह का मर्जर, और उस मर्जर के चलते एचडीएफसी बैंक को शेयर अलॉट किए गए थे, एचडीएफसी लिमिटेड को माफ कीजिएगा। कुल मिलाकर 16 करोड़ शेयर्स दिए गए थे, जिसमें से 5 करोड़ बेचे गए 8 तारीख को, अ, 8 अप्रैल को। और उसके बाद एचडीएफसी का एक डिस्क्लोजर भी आया कि सिर्फ ये 5 करोड़ नहीं, दरअसल हमने कुल मिलाकर करीब 8 crore shares over a period of time बेचे। तो ये ओवरहैंग है और अभी भी 5% के आसपास का स्टेक एचडीएफसी लिमिटेड का बंधन में बना हुआ है। ऐसे में महेश्वरी सर कैसे अप्रोच करना है? स्टॉक चलने लगा है ऑफ लेट और उसके पीछे रीजन टटोला तो कई लोग कह रहे हैं कि शायद हो सकता है 5% के थ्रेशोल्ड के नीचे आ गया, अब हो सकता है एचडीएफसी लिमिटेड को और ना बेचना पड़े। खैर जो भी हो, Bandhan Bank पे कॉल क्या है? इस लास्ट ट्रेड को आपने कैसे रीड करा? ओवरहैंग कितना बड़ा ओवरहैंग है?
बचे हुए स्टेक।
नहीं, मेरा तो मानना है कि शायद यदि पाँच प्रतिशत के नीचे चला जाता है यदि एच डी एफ सी का होल्डिंग तो वो बेचने का जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि अगेन स्टॉक एक परफॉर्मिंग स्टॉक है और पिछले कई क्वार्टर्स के खराब परफॉर्मेंस के बाद में अब उसमें इंप्रूवमेंट आना शुरू हुआ है। जैसे लास्ट क्वार्टर में हमने देखा करीब साढ़े आठ सौ करोड़ का मुनाफा आ, किया उन्होंने और इस क्वार्टर में कम से कम हजार करोड़ का मुनाफा Bandhan Bank करने वाला है। तो मुझे लगता है कि कोई यदि बहुत नेसेसिटी ना हो तो बिल्कुल इस स्टॉक को एच डी एफ सी बैंक भी बेचना नहीं चाहेगा, क्योंकि अब दोबारा से टर्न अराउंड हो रहे हैं सारे जो माइक्रो लेंडिंग वाले जो बैंक्स हैं और अच्छा रिकवरी रेट भी है उनका, तो फंडामेंटली कोई भी अब चैलेंजेस Bandhan Bank में नजर नहीं आते। तो यही रीजन है स्टॉक भी अपने फिफ्टी टू वीक हाई के करीब दस पंद्रह प्रतिशत नीचे ही ट्रेड कर रहा है। और मेरा मानना है जैसे ये।